आज दोस्तों जो हम बात करने वाले हैं वो होगा generator के ऊपर। तो चलिए पहला एक एक चीज़ देख लेते हैं। ये ऑल्टरनेटर है जो कि हमारा पाँच किलो वाट का है और इसके अंदर जो हमारा इंजन लगा हुआ है वो टेन एच पी का है। ये पुराना वाला इंजन है, शायद इसमें आपको उसका जो कोडिंग फोडिंग कुछ दिखेगा नहीं क्योंकि ये बहुत पुराना हो चुका है। आप देख सकते हैं इसको हम गवर्नर बोलते हैं, जिसमें इंजन बंद होता है। और ये है इसका रहा छोटा सा फ़िल्टर। बड़ा, पहले बड़ा फ़िल्टर था, अभी वो फ़िल्टर तो ख़राब हो गया, इसलिए अभी ये वाला फ़िल्टर हम यूज कर रहे हैं। और ये हो गया फ़िल्टर से निकलने वाला पाइप, और ये हो गया आपका टैंक से आता है, जो डीजल टैंक से आता है। और ये हो गया आपका गवर्नर का जो यहाँ से जाएगा, ये नोजल में जाएगा, जो नोजल में जाने वाला जो पाइप है वो है। अगर कोई हवा एयर पास हो जाता है तो आपको पता ही होगा कैसे एयर निकाला जाता है। अगर किसी को पता नहीं है तो आपको मैं बता दे बता दूं कि ये वाला जो आपका नट बोल्ट है इसको खोलना पड़ता है स्क्रू ड्राइवर से भी या फिर प्लास से भी आप खोल सकते हैं। फिर इसका जो होगा ये आपका हो गया आपका एयर पाइप और ये स्मोक पाइप। और इसके अंदर ज़्यादा कुछ है नहीं है, ये वाटर कूलर इंजन है, ये रेडिएटर है। और ये जो हमारा बॉडी है पहले लकड़ी का था, अभी हम लोहे का बनवाए हैं, खुद से ही बनवाए हैं, खुद बनाए हैं इसको। और इसका जो हो गया आपका, देखिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ किसी किसी को पता नहीं होगा शायद, ये बेल्ट जो होता है क्यों दिया जाता है, ये वाला चीज़ आपको पता नहीं होगा शायद, लेकिन मैं बता दे रहा हूँ जो यहाँ पे बेल्ट क्यों लगाया जाता है। देखिए मैं इसको थोड़ा घुमा के दिखा दे रहा हूँ। इसमें क्या है, ये वाला जो हिस्सा है और ये वाला हिस्सा है, आप दी, आपको दिख ही रहा होगा, ये वाला ऊपर है थोड़ा और ये वाला थोड़ा नीचे है। देखिए आप अच्छी तरह से देख सकते हैं, इसको मैं यहाँ से दिखा दे रहा हूँ। ये वाला इसका होल से थोड़ा ऊपर जाएगा या फिर नीचे आएगा, ये सेम नहीं होता है, इसीलिए हम इसको रबर को लगाते हैं। और ये बेल्ट है, ये फैन चलाने के लिए। और इसमें ज़्यादा दूसरा कुछ चीज़ है नहीं। और अभी दिखा रहे हैं हम इस साइड से, ये वाला आपका नोजल हो गया, जहाँ से स्टार्ट होने पर आपका जो आपका फ्यूल है वो सींचता है, मतलब जैसा रनिंग के हिसाब से वो सींचता है। और ये हो गया इसका जो हमारा लॉक बोलते हैं इसको, हम तो लॉक ही बोलते हैं, कोई दूसरा और कुछ बोलता होगा। और इसमें मोबिल हम यहाँ से भी डालते हैं। और और बाद बाकी रहा मोबिल जो चेक करते हैं दोस्तों, यहाँ से चेक किया जाता है मोबिल। इसमें मैं खोल के दिखा रहा हूँ इसको। इसका जो मोबिल है हमारा अभी देखिए इतना तक है, यहाँ तक है, मतलब यहाँ तक। अगर आपको मोबिल क्यों दिया है, ये जो होता है ये डॉट क्यों दिया जाता है, देखिए ये जो ये वाला हिस्सा जो होगा आपका, ये वाला हिस्सा, वो फिर लास्ट वाला जो होगा वो आपको ये दिखाता है कि आपका जो मोबिल है बहुत ही लो है। तो अगर मोबिल ख़त्म हो जाता है तो इंजन सीज हो जाता है। बाद बाकी इसके लिए अभी और कुछ नहीं है। और बाकी रहा ये तो पाइप है, ये पाइप से यहाँ से पानी आता है और ये यहाँ से पानी आता है और यहाँ से रिटर्न होके पानी यहाँ से जाता है, फिर रेडिएटर को आता है। इसमें और ज़्यादा कुछ है नहीं, ये कनेक्शन वायर है, हमारा वायर पड़ा हुआ है। और बाद बाकी और कुछ नहीं, ये तो हैंडल है, आप देख ही सकते हैं यहाँ पे है। और बाकी रहा आज के लिए दोस्तों इतना ही। generator आज हमारे पास था, अवेलेबल था। हमारा इधर करंट का थोड़ा प्रॉब्लम चल रहा है, इसलिए खेत में पानी देने के लिए हम घर से खेत तक लेके आए हैं generator को। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद। वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नमस्कार, धन्यवाद।